तो दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए तो झारखंड के अलग अलग ज़िलों से अलग अलग ब्लॉकों से अलग अलग विभागों से भर्तियां निकल कर आई है और इन सभी भर्तियों के बारे में आपको जो है पूरा डिटेल में बताया जाएगा दोस्तों, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे, क्या क्या पोस्ट निकल कर आई है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, सैलरी कितना है, सारी जानकारी आपको जो है वीडियो में मिल जाएगी दोस्तों। वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से ज़रूर पूरा देखिएगा और साथ ही दोस्तों हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किए तो ज़रूर दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों एक एक करके सारे वैकेंसी को हम लोग देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले वैकेंसी की हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जिला स्वास्थ्य समिति लातेहार जिला से देखिए निकल कर आई है, जो कि सदर हॉस्पिटल कैंपस में आप लोग को जो है Job होने वाला है। चलिए बात करते हैं दोस्तों क्या क्या पोस्ट आप लोग का जो है निकल कर आई है। देखिए एएनएम है, स्टाफ नर्स है, ड्रेसर है, प्रयोगशाला प्राविधिक यानी लैब टेक्नीशियन का है, फार्मासिस्ट है और देखिए एमटीसी न्यूट्रिशन काउंसलर के लिए है, एमपीडब्ल्यू के लिए वैकेंसी निकल कर आई है। तो इन सभी पोस्ट के लिए आप लोग का जो है कुल मिलाकर 131 पदों के लिए वैकेंसी आप लोग का जो है आया है। चलिए बात करते हैं तो आप लोग का एज कितना होना चाहिए। तो एज देखिए यहाँ पर कट ऑफ डेट इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के अनुसार रखा गया है और जो कि न्यूनतम यानी 18 वर्ष आप लोग का देखिए मिनिमम एज होना चाहिए। अधिकतम उम्र सीमा देखिए पच्चीस एक दो हज़ार सोलह के अनुसार रखा गया है, जो कि 35 वर्ष रखा गया है। यहाँ पर देखिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, सामान्य महिला के लिए जो कि 38 वर्ष जनरल के लिए, और देखिए एससी एसटी महिला पुरुष दोनों के लिए यहाँ पर देखिए 40 वर्ष रखा गया है। इसमें देखिए ओबीसी कैंडिडेट का यहाँ पर देखिए नहीं दिया गया है, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं नया नियमावली के तहत लातेहार जिला के लिए निर्धारित आरक्षण रोस्टर के अनुसार पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के आवेदकों को आरक्षित श्रेणी में र, नहीं रखे जाने की स्थिति में ये सामान्य कोटि के अंतर्गत माने जाएंगे। मतलब दोस्तों ओबीसी को जो है अब अब जो है सामान्य कैटेगरी के अंतर्गत जो है कर दिया गया, यानी ओबीसी का एज लिमिट देखिए 35 वर्ष रखा गया है अधिकतम उम्र सीमा। चलिए बात करते हैं आवेदन शुल्क। दोस्तों इसमें देखिए आप लोग को कोई भी पेमेंट नहीं लग रही है, इसमें पेमेंट आप लोग को जो है नहीं देना है। तो आप लोग जो है कैसे आवेदन करेंगे, तो देखिए ध्यान रखिएगा आवेदक जो है आवेदन के साथ इस आशय का न्यूनतम दस रुपये का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर इंटीमेटेड बॉन्ड संलग्न करना अनिवार्य होगा, जो कि संविदा आधारित है, अनुबंध के आधार पर आप लोग का नियुक्ति होनी है और आप लोग जो है बाद में दावा नहीं कर सकें कि इसको जो है परमानेंट कर दीजिए। इसके लिए देखिए नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर आप लोग को जो है बनवाना पड़ेगा। दूसरा आप लोग को क्या करना है दोस्तों, देखिए आप लोग को जो है पच्चीस रुपये का डाक टिकट साटना है एक, एक लिफाफे के अंदर दोस्तों, जो कि एक बड़ा लिफाफा होगा और एक छोटा लिफाफा होगा। छोटा लिफाफा में जो है पच्चीस रुपये का डाक टिकट साट देना और अपना एड्रेस लिख देना है ताकि आप लोग को जो है एडमिट कार्ड भेज सके। उसके बाद देखिए फॉर्म भर के बताया, अभी आप लोग को एड्रेस बता दिया जाएगा और एड्रेस पर देखिए आप लोग को जो है सेंड कर देनी है। ये रहा आप लोग का देखिए एड्रेस, इस एड्रेस पर देखिए फॉर्म भर के आप लोग को जो है सेंड करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए डिटेल में दिया हुआ है दोस्तों क्या क्वालिफिकेशन चाहिए एएनएम का। यहाँ पर देखिए एएनएम का जो है टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ पास आपका डिग्री होना चाहिए, एएनएम का डिग्री होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस मंगा गया है। ग्यारह हज़ार चार सौ छियासठ रुपये आप लोग को जो है पेमेंट दी जाएगी।
स्टाफ नर्स देखिए टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट होना चाहिए, तीन साल का जनरल नर्सिंग का कोर्स होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। सोलह हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये पेमेंट आप लोग को जो है दी जाएगी। ड्रेसर के लिए मैट्रिकुलेशन पास चाहिए और एक साल का जो है डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए ड्रेसर का। और साथ में दोस्तों कहीं कहीं पर भी आप काम किए हुए दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दस हज़ार चार सौ पचास रुपये आप लोग को जो है पेमेंट दी जाएगी। लैब टेक्नीशियन देखिए ट्वेल्थ पास चाहिए और डिप्लोमा आपका होना चाहिए लैब टेक्नीशियन का, ठीक है, और एलटी का। और यहाँ पर देखिए दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, पंद्रह हज़ार छः सौ इकसठ रुपये आप लोग को जो है पेमेंट दी जाएगी। तो इस तरह करें दोस्तों। और यहाँ पर देखिए एम पी डब्ल्यू मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए जो कि ट्वेल्थ पास यानी इंटरमीडिएट साइंस में होना चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। पंद्रह हज़ार एक सौ तेईस रुपये आप लोग को जो है पेमेंट दी जाएगी इसमें। तो इस तरह करते आप डिटेल में आप देख सकते हैं दोस्तों अपना जो है क्वालिफिकेशन को। आप लोगों को देखिए ये फॉर्म भरनी है और बताए गए एड्रेस पर जो है सेंड कर देनी है। और आप लोग का डेट इसमें जो है रखा गया दोस्तों, तो तीन मई तक देखिए आप लोग जो है फॉर्म को आप लोग आवेदन कर सकेंगे। देखिए अगला वैकेंसी निकल कर आई है आपका गढ़वा जिला से वैकेंसी है, जहां पर होमगार्ड पदों के लिए बहाली निकल कर आई है। कुल मिलाकर 1501 पोस्ट के लिए वैकेंसी है जारी किया गया है दोस्तों नोटिफिकेशन इसका। और यहाँ पर देखिए जहाँ पर ग्रामीण गृह रक्षक के लिए चौदह सौ छप्पन पोस्ट है और शहरी गृह रक्षक के लिए पैंतालीस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया है। चलिए बात करते हैं आप लोग का जो है उम्र सीमा क्या रहेगी। तो देखिए एक एक दो हज़ार तेईस के अनुसार न्यूनतम आप लोग का उन्नीस वर्ष होना चाहिए, मैक्सिमम देखिए चालीस वर्ष तक आप लोग जो है आवेदन कर सकेंगे। क्वालिफिकेशन दोस्तों सातवीं पास आप हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं ग्रामीण गृह रक्षक के लिए। शहरी गृह रक्षक के लिए देखिए मैट्रिक पास आप लोग जो है हैं तो आवेदन कर पाएंगे। शारीरिक मापदंड देखिए आप लोग का लंबाई पुरुष के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर, एस सी एस टी के लिए देखिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है। महिला के लिए देखिए एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर रखा गया आप लोग का जो है लंबाई। सीना दोस्तों जो कि उनासी सेंटीमीटर होना चाहिए और एस सी एस टी के लिए देखिए छिहत्तर सेंटीमीटर रखा गया है आप लोग का सीना। इसमें देखिए आप लोग का सिलेक्शन कैसे होगी दोस्तों, सिलेक्शन पहले आप लोग का जो है दौड़ वगैरह जहाँ शारीरिक जांच प्रक्रिया आप लोग का कंप्लीट कर लिया जाएगा। उसके बाद आप लोग का यहाँ पर जो है लिखित परीक्षा का आयोजन की जाएगी, ठीक है। उसके बाद देन आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी करके आप लोग का जो है सिलेक्शन ले लिया जाएगा। फॉर्म दोस्तों आप लोग को ऑनलाइन आवेदन करनी है जो कि recruitment dot jharkhand dot gov dot in के माध्यम से पच्चीस अप्रैल से लेकर के नौ मई तक आप लोग जो है फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। सभी के लिए यहाँ पर देखिए सौ रुपये पेमेंट लग रही है सभी कैंडिडेट के लिए, चाहे आप जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो। तो दोस्तों देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है सीसीएल की तरफ से बहाली है। यह जो वैकेंसी है आप लोग सभी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सीसीएल झारखंड में यह वैकेंसी निकाला गया है, ठीक है। अलग अलग पोस्ट है, कुल मिलाकर 330 पोस्ट के लिए बहाली है, जहां पर माइनिंग सिरदार के लिए है, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन नॉन एग्जीक्यूटिव टेक्नीशियन के लिए है, डिप्टी सर्वाइवर के लिए है। आगे देखिए असिस्टेंट फॉरमैन इलेक्ट्रिकल पोस्ट के लिए बहाली है। कुल मिलाकर 330 पोस्ट के लिए वैकेंसी है। आप सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी को आवेदन कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं सो क्वालिफिकेशन आपका देखिए क्या रखा गया है। तो माइनिंग सरदार के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे इसमें देखिए आपका मिनिमम तो मैट्रिक पास होना चाहिए और सरदार का देखिए आपका जो है डिग्री, माइनिंग सरदार का डिग्री आपका होना ज़रूरी रहेगा, ठीक है। उसी तरह दोस्तों यहाँ पर देखिए नॉन जो कि इलेक्ट्रिशियन यानी नॉन एजुकेशन टेक्नीशियन के लिए आप आवेदन करेंगे तो इसमें आपका जो है मैट्रिकुलेशन का डिग्री होना चाहिए, ठीक है। और साथ में सो आईटीआई होना चाहिए जो कि इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से, तभी आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे इस वैकेंसी के लिए। अगला जो पोस्ट है देखिए डिप्टी सर्वाइवर के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे मैट्रिक पास आपका कम से कम होना चाहिए। और साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा मैट्रिक पास के साथ देखिए माइनिंग सर्वाइवर सर्टिफिकेट आपका होना ज़रूरी रहेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला जो वैकेंसी है असिस्टेंट फॉरमैन जो कि इलेक्ट्रिशियन इलेक्ट्रिकल के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे कम से कम मैट्रिक पास होना चाहिए। और साथ ही दोस्तों जैसे कि भी यहाँ पर देख रहे हैं डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल आपका होना ज़रूरी है, तभी आप लोग जो है आवेदन कर सकेंगे डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का। ध्यान रख करके आप लोग जो है आवेदन कर सकेंगे। सभी को जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई कर रहे हैं क्वालिफिकेशन को आवेदन जरूर करें, ठीक है। चलिए बात करते हैं दोस्तों हम लोग इस वैकेंसी को आप लोग जो है आवेदन कैसे करेंगे। तो आवेदन करने का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, आप क्लिक करके सारी जानकारी इसके बारे में देख सकते हैं और आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है आप लोग का पलामू जिला से वैकेंसी है, जो कि मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज से वैकेंसी निकल कर आई है। यहाँ पर जूनियर रेजिडेंट पदों के लिए आप लोग का देखिए वैकेंसी निकाला गया है, जो कि इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगी और यह इंटरव्यू 19 अप्रैल को देखिए रखा गया है। ध्यान रखिएगा सो आप लोग को कार्यालय अधीक्षक मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल पलामू आप लोग को जो है पहुंचनी है समय पर, ठीक है। 19 अप्रैल को देखिए आप लोग का जो है इंटरव्यू रखी गई है। अलग अलग पोस्ट है जहां पर अलग अलग विभाग में, जो कि औषधि विभाग में है, शिशु रोग विषय विभाग में है, टीबी एवं चेस्ट विभाग में है, मानसिक रोग विभाग में है। इस तरह करके सो आप कुल मिलाकर जो है बत्तीस पोस्ट के लिए आप लोग का बहाली यहाँ पर लिया जा रहा है, ठीक है। जो भी कैंडिडेट एम बी बी एस हैं वो आप लोग जो है एम बी बी एस जो इंटर्नशिप पूरा किए हैं जा सकते हैं, इंटरव्यू में हिस्सा ले सकते हैं। सारा डॉक्यूमेंट्स आपको जो है लेकर के पहुंच जानी है बताए गए एड्रेस पर। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर इकतालीस हज़ार रुपये आप लोग को प्रति महीना पेमेंट आपको जो है की जाएगी, ठीक है। देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है Jharkhand police housing corporation limited की तरफ से वैकेंसी निकाला गया है। दोस्तों यह जो वैकेंसी है आप लोग का जनवरी महीना में ही निकाला गया था, जो कि उस समय कुल मिलाकर आप लोग का आठ पोस्ट के लिए बहाली निकाला गया था, जो कि उस समय आप लोग का junior engineer, draughtsman, accountant assistant cashier, accountant assistant taxation के लिए देखिए निकाला गया था, ठीक है। अब इसका जो है देखिए इसका ये लेटर नंबर भी आप इसको जो है मैच कर सकते हैं, यही सेम नोटिफिकेशन यही वाला है, ठीक है, जो अभी नया है ये वाला है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसका जो है मैच कर सकते हैं आप लोग का ये। और देखिए ये जो वैकेंसी अभी उस जितना वैकेंसी है उसमें अलग अलग पोस्ट था, तो यहाँ पर देखिए कुछ चेंज किया गया है नया में, जैसे कि असिस्टेंट इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर और ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए है इंजीनियर सबका, ठीक है। कुल मिलाकर यहाँ पर देखिए चौदह पोस्ट के लिए बहाली कर दिया गया है। तो इसके लिए जो यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन डिटेल क्या चाहिए, आइए बात करते हैं क्वालिफिकेशन का।
तो दोस्तों अगर आप लोग जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर देखिए इसका जो है क्वालिफिकेशन डिटेल में दिया हुआ है, जो कि सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री आपका होना चाहिए, और चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी हो या फिर देखिए डिप्लोमा डिग्री किए हुए हैं सिविल इंजीनियरिंग से तो आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन तीन साल का भी आपका जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है। उसके बाद ड्राफ्ट्समैन पोस्ट के लिए ड्राफ्ट्समैन की डिग्री आपका मतलब होना चाहिए और साथ में जो है पोस्ट क्वालिफिकेशन का एक्सपीरियंस होना चाहिए पाँच साल का, ठीक है। तो इस तरह करके दोस्तों आप लोग का जो है क्वालिफिकेशन दिया हुआ है। फॉर्म को आप लोग का जो है भर करके चौबीस अप्रैल तक है देखिए इसका लास्ट डेट, ठीक है, ध्यान रखिएगा चौबीस अप्रैल तक इस वैकेंसी का अंतिम तिथि है। फॉर्म को आप लोग को जो है भर करके सेंड कर देनी है, जो कि आप लोग का एड्रेस है, ये इस एड्रेस पर देखिए आप लोग को जो है भेज देनी है। ये रहा आप लोग का फॉर्म दोस्तों। तो दोस्तों देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है, झारखंड के सरस्वती शिशु विद्या मंदिर स्कूलों में बहाली निकल कर आई है। और यह जो बहाली है विद्या विकास समिति झारखंड या फिर देखिए वनांचल शिक्षा समिति द्वारा यह वैकेंसी निकाला जाता है। यहाँ पर teaching and non teaching post लिए वैकेंसी है, जो कि आचार्य चयन परीक्षा 2023 पीआरटी टीचर के लिए बहाली है, जो कि क्लास वन से लेकर के क्लास फाइव जिस सब्जेक्ट में आप आवेदन करना चाह रहे हैं उसमें आपका जो है ग्रेजुएशन की डिग्री साथ में डीएलएड डिग्री आपका है तो आप लोग जो है आवेदन कर सकेंगे। यहाँ पर देखिए पूरा डिटेल में दोस्तों दे दिया हुआ सब्जेक्ट का, किन किन सब्जेक्ट के लिए आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। अगला जो यहाँ पर निकल कर आया है देखिए आचार्य चयन परीक्षा 2023 टीजीटी टीचर, जो कि क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आज आप जिस सब्जेक्ट में आप आवेदन करेंगे उसमें आपका देखिए बीएड की डिग्री साथ में ग्रेजुएशन का डिग्री आपका जो है होना अनिवार्य रहेगा। आप पूरा डिटेल में देख सकते हैं किन किन सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर जो है आप लोग का बहाली निकल कर आई है। अगला यहाँ पर देखिए जो कि टी पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए बहाली है, जो कि क्लास आप लोग का नाइन से लेकर के ट्वेल्व तक आप सॉरी क्लास एलेवन से लेकर के ट्वेल्व तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। जहाँ पर इसमें आप लोग का जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है पीजी प्लस बीएड, ठीक है, जिस सब्जेक्ट में आप आवेदन करेंगे उसमें आपका देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री होना चाहिए और साथ में बीएड की डिग्री आप होना चाहिए। किन किन सब्जेक्ट के लिए निकल कर आया है पूरा डिटेल में देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए अगला जो पोस्ट है आप लोग का ऑफिस क्लर्क के लिए पोस्ट है, यानी आ, मतलब ऑफिस वर्क के लिए है, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं कार्यालय प्रमुख के लिए है, ठीक है। जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएशन किए हैं किसी भी सब्जेक्ट से और आपको एमएस ऑफिस और टैली की जानकारी है, साथ में टाइपिंग आपको जानकारी है और ट्रेनिंग सर्टिफिकेट आपके पास है, जैसे कि एमएस ऑफिस और इसे हायर कोई डिग्री है मतलब सर्टिफिकेट, तो आप लोग जो है देकर के आवेदन कर सकते हैं, डायरेक्ट आवेदन करेंगे। अगला जो है आप लोग का लाइब्रेरियन के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाला गया है, ठीक है। लाइब्रेरियन जो कि जो कैंडिडेट ग्रेजुएशन की हैं लाइब्रेरी साइंस से, बिल्कुल आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अप्लाई का लिंक दे दिया हुआ है और ध्यान रखिएगा तीन अप्रैल से लेकर के बीस अप्रैल तक फॉर्म को आप लोग आवेदन कर सकते हैं। पाँच सौ रुपये आप लोग को जो है पेमेंट लग रही है। एग्जाम डेट वगैरह आपको अपडेट किया जाएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब रख लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस रख लीजिएगा।
तो दोस्तों देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है झारखंड के सरायकेला खरसवां जिला से वैकेंसी निकाला गया है, जो कि खरसवां में स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय से यह भर्ती निकल कर आई है। ठीक है, कक्षा नाइन से लेकर के ट्वेल्व तक के शिक्षिका पदों के लिए बहाली निकल कर आई है, जहां पर विषय आप लोग का है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, इन सभी सब्जेक्टों के लिए यहाँ पर देखिए बहाली निकाल निकाला गया है। जिस सब्जेक्ट में आप आवेदन करेंगे उसमें आपका देखिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपका होना चाहिए, यानी पीजी, और साथ में देखिए इसमें बीएड की डिग्री आपका जो है होना जरूरी है। इसमें किसी भी तरह का आप लोग का जो है टेट की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि कक्षा नाइन से ट्वेल्व तक की है, इसलिए इसमें आप लोग का जो है टेट वगैरह इसमें देखिए नहीं चाहिए। फॉर्म को आप लोग को देखिए भर करके सेंड करनी है, इसमें पच्चीस अप्रैल तक आप लोग को जो है भर सेंड कर देनी है, जो कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय खरसवां ग्राम, ये रहा आप लोग का पूरा एड्रेस। इस एड्रेस एड्रेस पर आप लोग को जो है फॉर्म भर के सेंड कर देनी है, जो कि आप लोग को स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप लोग को जो है भेजना है। सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोग को जो है लगा देना है जेरोक्स कॉपी। फॉर्म का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है मिल जाएगा। तो दोस्तों देखिए अगला जो वैकेंसी निकल कर आई है झारखंड के सरायकेला खरसवां से वैकेंसी निकाला गया है, जो कि सरायकेला में स्थित कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से यह भर्ती निकल कर आई है। आप लोग को देखिए फॉर्म भर के सीधे आप लोग को सेंड कर देनी है, जो कि कक्षा नाइन से लेकर के ट्वेल्व तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए आप लोग का जो शिक्षिका की भर्ती होनी है, ठीक है, जहाँ पर अलग अलग विषय है, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, इन सभी विषयों में आप लोग का वैकेंसी निकाला गया है। जिस सब्जेक्ट में आप आवेदन करेंगे उसमें आपका देखिए पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री होना चाहिए और साथ में उसमें बीएड की डिग्री आपका जो है होना जरूरी रहेगा, ठीक है। फॉर्म भर के पंद्रह अप्रैल तक देखिए इसका जो है लास्ट डेट है। फॉर्म भर के देखिए आप लोग को जो है इस एड्रेस पर सेंड कर देनी है, जो कि ध्यान रखिएगा स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करनी है। सभी डॉक्यूमेंट्स का आप लोग को जो है जेरॉक्स कॉपी लगा देनी है। फॉर्म का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है।